संगम नगरी प्रयागराज को अब गंगा और यमुना में आई बाढ़ से निजात मिल चुकी है। यहाँ हालात लगभग सामान्य हो चुके हैं। गंगा और यमुना का जो पानी कॉलोनियों और रिहायशी बस्तियों में घुस गया था वो छट चुका है, लेकिन मुसीबतों की बाढ़ कम नहीं हुई है। गंदगी और कीचड़ की बाढ़ अब जो है वो लोगों के लिए मुसीबत का सबब बनी हुई है। बाढ़ का पानी हटने के बाद जगह जगह गंदगी पसरी हुई है, कीचड़ फैला हुआ है और तमाम गंदगी सड़कों और गलियों से लेकर लोगों के घरों और दुकानों तक फैली हुई है। इस वक्त हम मौजूद हैं संगम क्षेत्र में लेटे हुए हनुमान जी के मंदिर के बाहर और ये रास्ता जो है वीआईपी घाट की तरफ जाता है। ये रास्ता जो आप देख रहे हैं ये हनुमान मंदिर परिसर में जाता है। हालांकि नगर निगम और स्वास्थ्य विभाग समेत जो तमाम दूसरे सरकारी विभाग हैं उनकी टीमें लगातार काम कर रही हैं, दिन रात मेहनत कर रही हैं। कीचड़ को हटाने का, साफ सफाई करने का काम तेज़ी से किया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके की तबाही थी, जिस तरीके से पानी गंगा और यमुना के किनारे के शहर के तकरीबन पचास मोहल्लों में घुसा हुआ था, उसके देखते हुए ये कहा जा सकता है कि जो सरकारी इंतज़ाम है फिलहाल ऊंट के मुंह में ज़ीरा साबित हो रहे हैं, नाकाफ़ी साबित हो रहे हैं और सड़कों से लेकर गलियों तक इसी तरीके की तस्वीर आपको देखने को मिलेगी। जगह जगह कीचड़ फैला हुआ है, फिसलन है, गंदगी फैली हुई है। तो साफ तौर पर कहा जा सकता है कि प्रयागराज के लोगों को बाढ़ से तो निजात मिल चुकी है, लेकिन जो मुसीबतों की बाढ़ है वो कम नहीं हो रही है और अब प्रयागराज के लोगों पर संक्रामक बीमारियों की चपेट में आने का खतरा बढ़ गया है। हालांकि जो अधिकारी हैं वो बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, लेकिन उनके ये दावे जो है वो कागज़ों पर ज़्यादा नज़र आ रहे हैं और हकीकत में कम नज़र आ रहे हैं। तो प्रयागराज में एक बार तेज़ी से साफ सफाई किए जाने की ज़रूरत है ताकि गंदगी की वजह से संक्रामक बीमारियां फैलने का जो डर है वो डर ना रह जाए और लोग संक्रामक बीमारियों की चपेट में ना आने पाएँ। लोगों ने पहले ही बाढ़ की वजह से काफ़ी मुसीबत झेली है, उनकी मुसीबत अब संक्रामक बीमारियों में तब्दील ना होने पाए। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।